नमस्कार दोस्तों, welcome to PK Classes. दोस्तों आज हम जानेंगे solar water heater introduction, main parts, working, advantages and applications. तो दोस्तों subject RES and power plant engineering. दोस्तों अक्सर एग्जाम में आरईएस के यह क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आज हम देखेंगे कैसे काम करता है solar water heater. तो दोस्तों सबसे पहले इंट्रोडक्शन, क्या है solar water heater? तो a solar water heater is a device. Solar water heater एक डिवाइस है, युक्ति है, which use to heat water from sunlight. Means solar water heater एक ऐसी युक्ति है जो सूर्य की किरणों से या सनलाइट से क्या करती है, पानी को गर्म करती है। Solar energy is totally free. जो सोलर एनर्जी है यह क्या होती है, टोटल फ्री होती है and easily heated to a water up to 60 to 80 degree temperature. Means solar water heater से हम आसानी से 60 से 80 डिग्री तापमान तक पानी को गर्म कर सकते हैं। It is economical and pollution free way to heating of water from your family. Means जो solar water heating system है यह सस्ता है और पॉल्यूशन फ्री है, इससे कोई प्रदूषण नहीं होता है and easy to way heating of water for your family. हम अपने परिवार, अपनी फैमिली, हॉस्पिटल कहीं भी solar water heater को इंस्टॉल करके गर्म पानी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों जो भी छात्र PK Classes में फर्स्ट टाइम है, जिनने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वह चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें। अब दोस्तों देखेंगे solar water heating system का ये डायग्राम दिया हुआ है, जो कि डायग्राम मैंने प्रिपेयर किया है। अब इसमें मेजर कंपोनेंट्स कौन-कौन से होते हैं? एक तो सोलर कलेक्टर होता है। सोलर कलेक्टर क्या होता है? जो सन रे होती हैं, ये सोलर रेडिएशंस को क्या करता है, कलेक्ट करता है या एब्जॉर्ब करता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, सोलर कलेक्टर। सेकंड होता है इंसुलेटेड टैंक। जो हमारा वाटर टैंक होता है ये इंसुलेटेड टैंक होता है, क्योंकि यदि हीट एक्सचेंज होती रहेगी तो वाटर हमारा गर्म नहीं रह पाएगा लॉन्ग टाइम तक, इसलिए इसको हम टैंक को क्या बनाते हैं, इंसुलेटेड टैंक बनाते हैं, जिससे काफ़ी समय तक पानी को गर्म बनाए रखेगा, क्योंकि हीट एक्सचेंज नहीं होगी। सपोर्टिंग स्टैंड, इसके बाद जो सोलर हमारा पैनल होता है उसको सपोर्ट करने के लिए टेरेस पे या रूफ पे हम क्या करते हैं, सपोर्टिंग स्टैंड बनाते हैं, जिसपे इसको असेंबल करके रखते हैं। इसके बाद है कनेक्टिंग पाइप्स।
मीन्स पाइप्स होते हैं जिससे पानी हमारा सर्कुलेट होके सोलर कलेक्टर के अंदर से पास होते हुए वापस स्टोरेज टैंक में या वाटर टैंक में आता है। तो ये हमारे मेजर कंपोनेंट हैं किसके, solar water heater के। अब दोस्तों ये कैसे काम करता है, इसकी वर्किंग देखेंगे कि solar water heater काम करता कैसे। तो यहाँ पे दोस्तों आपको जो डायग्राम है, डायग्राम में वाटर, कोल्ड वाटर इन कर रहा है, कोल्ड वाटर पंप द्वारा सर्कुलेट हो रहा है जो कि हमारे सोलर कलेक्टर सिस्टम से पास होते हुए गर्म पानी वहाँ से निकल के आके आपका वापस स्टोरेज या वाटर टैंक में आ रहा है और यहाँ से हॉट वाटर आउट हो रहा है। तो मीन्स क्या होता है, when the sun ray fall on the solar collector, जब सूर्य की किरणें, सन रेज, सूर्य की किरणें सोलर कलेक्टर के ऊपर पड़ती हैं तो क्या होता है, a black absorbing surface inside of the collector. Means जो सोलर कलेक्टर है इसके अंदर ब्लैक कलर का, काले कलर का एक एब्जॉर्बिंग सरफेस होता है जो क्या करता है, सोलर रेडिएशन को सोख लेता है। सोलर रेडिएशंस को क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है and transfer the heat energy. तो जब एब्जॉर्ब करेगा सोलर रेडिएशंस को और इसको ऊष्मा में या हीट में परिवर्तित कर देगा एंड इस हीट एनर्जी को ट्रांसफर करता है किसमें, वाटर में। तो which is flowing through it, जो पानी इससे फ्लो हो रहा है, तो जब पानी फ्लो होगा तो जो हीट को एब्जॉर्ब की है इस हीट को ट्रांसफर कर देगा किसके लिए, पानी के लिए। तो जब पानी इसके अंदर से पास होगा तो ये गर्म रहेगा, गर्म रहेगा तो यहाँ पे क्या होगी, हीट एक्सचेंज होगी, हीट एक्सचेंज होगी तो पानी हमारा क्या होता जाएगा, गर्म होता जाएगा। तो means solar radiation and transfer the heat energy to water which is flowing through it, जो इसके अंदर से फ्लो हो रहा है, पास हो रहा है। The heated water is collected in a water tank which is insulated to prevent heat losses. Means जो हीटिंग वाटर है, गर्म पानी है, यह हमारा कलेक्ट होता है वाटर टैंक में और यह वाटर टैंक हमारा क्या होता है, इंसुलेटेड होता है, जो हमें हीट लॉसेस से रोकता है। Then circulation of water from the tank through the collector and back to the tank continuous. तो ये जो सर्कुलेशन है हमारा सिस्टम का, ये हमारा लगातार ऑटोमेटिकली रन करता रहता है, कंटिन्यू चलता रहता है, क्योंकि आपको मालूम है जो गर्म पानी होगी उसकी डेंसिटी लाइट होगी एंड जो ठंडा पानी है उसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी, तो नीचे ठंडा पानी ऊपर गर्म, तो ये सर्कुलेशन चलता रहेगा। आप जैसे हॉट वाटर को यूज करना चाहोगे एक साइड से आप हॉट वाटर को यूटिलाइज कर सकते हो। तो इस तरह से हमारा ये सिस्टम है जो कि solar water heater है, ये हमारा क्या करता है, solar water heater वर्क करता है, काम करता है। अब दोस्तों इसकी एडवांटेजेस एडवांटेजेस क्या हैं? It is renewable and clean energy sources. यह जो सोर्सेस है, एक तो ये रिन्यूएबल है और क्लीन एनर्जी सोर्सेस है। सेकंड है चीप इंस्टॉलेशन। कहीं भी हम solar water heater को यूज करेंगे तो इसको हम आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं। लो मेंटेनेंस कॉस्ट, इसकी जो मेंटेनेंस होता है मेंटेनेंस कम होता है। एंड ज़ीरो कॉस्ट मीन्स इसकी कोई ऑपरेटिंग कॉस्ट नहीं होती है, ये तो सन रे पर डिपेंड करता है। इसके बाद less space, it is required less space for installation. इसके बाद इफिशिएंट, ये इफिशिएंट होता है। तो ये हमारी एडवांटेज है सोलर वाटर हीटर्स की। अब दोस्तों इसकी एप्लीकेशंस, एप्लीकेशंस में हम अपने हाउस पे भी लगा सकते हैं, हॉस्पिटल में भी यूज कर सकते हैं, हम अपने कॉलेज में भी लगा सकते हैं। मीन्स विंटर सीजन में हमको यदि गर्म पानी चाहिए तो इसको हम किसी भी जगह किसी भी प्लेस पे इंस्टॉल कर सकते हैं और अपनी ज़रूरत को पूरा कर सकते हैं। ये इसकी क्या होती है एप्लीकेशंस। इसके बाद इसकी डिसएडवांटेज ये रहती है कि जो हमारा रेनी सीजन होता है, रेनी सीजन में इस सिस्टम में दिक्कत ये होती है क्योंकि क्लाइमेट चेंज होता है तो हमें हो सकता है कि उस टाइम पे वाटर हीट ना हो, क्योंकि सन आपका कम ही निकलेगा यदि रेनी सीजन में बारिश में, तो आपका क्या होगा, ये काम नहीं करेगा। ठीक, और इसके बाद इसका मेंटेनेंस लो है, लेकिन मेंटेनेंस तो है, है ना, तो यह इसकी डिसएडवांटेज है। ओके दोस्तों, वीडियो पसंद आया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें। Thank you.